हेलो एवरिवन एक बार फिर से आप सभी का स्वागत हैं आपके अपने इस यूटूब चैनल पे मैं हूँ मोन सुथार तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम डिसकस करेंगे भी जो स्टुडेंट्स अकाउंट्स जोब करना चाते हैं यानि कि अकाउंटिंग के फिल्ड मे हमें जोब जल्दी मिल जागी या हमारा कोई relative या हमारा कोई friends है जो company में जोब करता है वो busy software को ही use करता है तो दोस्तों अगर आपके mind में भी कुछ ऐसा question चलता है भी हमें accounting job के लिए कौन सा software पहले सीखना चाहिए आखिर का telly prime software है क्या busy accounting software क्या है पहले कौन से सीखने में तो सारी बाते हैं आज की इस विडियो में हम आपके साथ clear करूँगा तो इसके लिए आपको वीडियो को एंड तक जरूर तक जरूर देखना होगा क्योंकि इस वीडियो के अंदर आपको कुछ ऐसी बाते हैं देखने को मिले गी जो आप सोच भी नहीं सकते हैं तो आज की इस वीडियो को आप एंड तक देख लेते हो तो सारा नोटिफिकेशन बेल को भी आप जुरूर हिट कर लो क्योंकि इस चैनल पर आपको इसी टाइप की इनफॉरिमेटिव वीडियो कंटिनू मिलती रहेगी और वीडियो पसंद आए तो लाइक जुरूर करें दोस्तों के साथ वीडियो को शेर भी जूरूर करें तो शुरू करत तो केवल अकाउंटिंग शॉप्टवेर आपको अकाउंटेंट नहीं बना पाएंगे एक बात का तो यह आपको 100% माइंड में रखना होगा अगर आपने बिना अकाउंट सिखे वे यानि कि बिना प्रैक्टिकल आपने की वे अगर आप डायरेक्ट सॉप्टवेर को सीखन स्टार्ट कर दोगे तो आपको जोब नहीं मिलेगी क्योंकि टेली सॉफ्टवेर सीखना अकाउंटेंट बनना नहीं है तो यह सबसे बड़ा कंफ्यूजन हर एक स्टुडेंट के दिमाग में रहता है अगर नहीं रहता है तो इंस्टूट वाले उसके दिमाग में जबरतस भी और तो तो फिर लोग केंगे भी आकाउंट की जोग के लिए टेली सॉफटवेर सबसे जादा यूज होता है बिलकुल होता है बीजी सॉफट वियर होता है इसके ब्हुत सारे अकाउंट। य्याद्व का अब किजूजब चांड़ का या का यूज ह आज से अगरम बात करें भी बैक साल में ज़ेने 20 से 25 शाल अगरम पहले की बात करें तो अकाउउट्स का लोग जो होता है वो सारा-का-सारा काम अपने खाता बयियों के अंदर मेंटेन करते ते यांकि सारा-का-सारा बाई एंड अकाउउट्स जो रिकॉर्ड मेंटेन करते थे लेकिन अब जैसे जैसे टेकनोलीजी बढ़ती गई टाइम बढ़ता गया वीजनस का क्राइटियरिया बढ़ता गया टेक्सेंशन के और अकाउंटिंग के जो कंप्लाइंस हैं वो बढ़ते गए तो वो सारी बातें मेनुवल थोड़ा सा पॉसिबल होना संभव नहीं हो पाया इसके लिए उन्होंने यह चीज़ भी इसकी जो सुरुवात है वो उसको भाग करना यानि कि मल्टिबल डिवाइडेशन सब्कुरिशन या सब कुछ इसके बारे में अगर हमें नोलेज है परसेंटेज के बारे में पहले से ओलडी पता है तो हम कैलकुलेटर का फायदा उठा लेते हैं अगर हमें खुद को इस बात का पता नहीं है जोड करना किसक करना किसको बोलते हैं मल्टिबल डिवाइड क्या होता है परसेंटेज क्या होता है तो कैलकुलेटर आपका कोई काम का नहीं है तो सहम यही चीज अकाउंटिंग सौफट्वेयर के ओपर भी लागव होती है अगर आपको अकाउंट्स का नोलेज नहीं है तो आपको टेली काम इसके अंदर करना पड़ेगा अकाउंट्स मेंटेन करने का मतलब होता है कोई भी अकाउंटिंग सौफट्वेयर दे लो इसमें आपको जो मेन काम करना होता है वो होता है यह गा यानिकि वाउचर इंट्री करना अब वाउचर इंट्री होता क्या है इंटरप्रेस करें तो आप एक साइड के अंदर लिश्ट देख सकते हो हर सॉप्टवेर के अंदर इस टैप की शोटकट की होती है थोड़ा बहुत लोकेशन का डिफरेंस हो सकता है जैसे कि आपके सामने यह टैली सॉप्टवेर ओपन है अगर हम बात करें बीजी सॉप्टवेर की तो बीजी प्रेमेटर सेफट जनरल कोंटरा डेबिड नोट क्रेडि नोट यहन की हमें केवल सॉप्टवेर के अंदर अकाउंट्स वाउचर की ही इंट्री करनी होती है अब उसके बाद में जो भी हमारी रिपोर्टिंग त्यार होती है यहन की किस पार्टी का क्या बलेंस रहे गया वो सॉप्टवेर हमें आटोमेटिक बताईगा हमारा टेक्स कितना बन गया वो आटोमेटिक बताएगा हमारी जो टेक्सेशन की डिटेल है जिसा कि हमारा जीश्टी की रिटन त्यार करनी होती है इंकम टेक्स परपस से हमें ट्रेडिंग काउंट प्रॉफिट एन लोस चाहरी हो सही तरीके से करने का मतलब क्या हो गया अब जैसा कि हम अकाउंटिंग जलते हैं तो अब सॉप्ट्वेर ने आपको यहां पर एक हिंट दे दी अगर आपको पैमेट वाउचर की इंट्री करनी है तो आप एफ प्रेस कर सकते हो या पैमेट के ऑप्सन पर क्लिक कर सक ओकर करा करना चाहते हो अब मालजी है या इनट्री है हमने किसी सप्लाईर सको पेमेट करिए है अब जैसे बात है जो भी आपके पार्टी है, जिसके आप क्रेडिट करोगे, उसका पैसा जमा हो रहा है, जबकि ऐसा नहीं है, रियर लाइप के अंदर हम करना क्या चाहते थे, जिसरे हमने गुट्स परचेज किया था, यानि कि जो हमारा सप्लायर सा, उसे हमें बुगतान करना है, पैसा हमार हमारी बिजनस से जाना चाहिए, लेकिन उल्टा हो रहा है, पैसा हमारी बिजनस में आ रहा है, तो इस ही कंडिशन के अंदर क्या होगा, हमारी सारी बुक्स अप अकाउंट्स है, वो गड़ बढ़ा जाएगी, अगर आपने इंट्री गल्त कर दी, तो आपकी जो रिपोर् चाहिए, पि जो भी आप इंट्री करने जा रहे हो, उस इंट्री से आपकी बुक्स अप अकाउंट्स पर क्या इफेक्ट पढ़ेगा, यन कि परचेज बढ़ेगी, सेल बढ़ेगी, कोई एक्सपेंसिस आपके बढ़ने वाले हैं, या फिर कोई आपकी इंकम इसे बढ़े बिल्कुल सही करवाई है तो, तो दोस्तों सबसे बड़ा कंशुजन फ्रेशर स्टुडेंट के दिमाग में ही रहता है, पि टेली सॉप्ट्वेर सीखने से हमें जोब मिल जाएगी, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, टेली सॉप्ट्वेर सीखने से किसी को जोब नहीं मिलती, तो क्योंकि उसके लिए आपको प्रैक्टिकली इंट्रियन सीखने पड़ती है, चैए आप किसी इंस्टूट पे सीखरी हो, चैए आप टेली सॉप्ट्वेर सीख के किसी अकाउंटेंट के अंडर में आप वर्क करो, वहां से आप प्रैक्टिकल नोलेज लो, तो आपको प अपने बीजनर्स का जो भी लेंदिन है, टेक्शेशन के जो भी रिपोर्टें वो भी तो अपने हाथों से तियार करती है, तो इसका मतलब यह थोड़ी अभी उसके पास कंप्यूटर नहीं है, या लैप्टोप नहीं है, तो उनका अकाउंट मेंटेन नहीं होगा, यानि क को ऐसा नहीं है, कोई आपको बेलेंस सीट सौफट वेर के अंदर बनानी ही पड़ती है, आपको ट्रेडिंग काउंट को बनाना पड़ेगा, प्रोफिट एन लोस काउंट आपको बनाना पड़ेगा, या फिर जो जी एश्टी की रिटन से वेगर होती है, वो आपको कोल भी नहीं होता, सौफट वेर के अंदर हमें केवल इंट्री पास ही करनी होती है, परचेज वाउचर की इंट्री हमें, परचेज वाउचर में, सेल की सेल में, पेमेट वाले पेमेट में, रिसेट की, क्रेडि नोट, डेबी नोट की, तो उससे पहले हमें खुद को पता अब यही होता है जो गौर्मेंट की तरफ से इतने सारे compliance है इतने सारी जो taxation की accounting से related इतने सारे rules है इतने ज़्यादा आ चुके है ना भी अब manual काम करना possible नहीं है इसलिए accounting software का सारा लिया जाता है और यह नहीं है भी आप सिधा accounting software सेखना ही start कर दो और आपको accounts का बिल्कुल भी knowledge नहीं है तो इससे क्या होगा भी आपको computer का knowledge तो हो जाएगा बट प्रोपर accounts का knowledge आपको नहीं हो पएगा आपको खुद को पहले accounts को समझना पड़ेगा accounts के rule को समझना पड़ेगा यानिकि debit credit किसको करना होता है credit किसको करना होता है क्योंकि software आपके सामने open है आप उसके बा अब जैसे जेसिए रवन आपको त्यार करनी है। तो घेस्ट रवन का पता आपको पले होना चाहिए। विप जीए स्ट्राहिन के अंदर हमारी डिकर शॉक्तित की सेल की पीर एकजेमट सेल के आपजन की वाट स्थी ढूपे нрав यह तो software के अंदर हो सकता है, आपने को वापजर की entry गल्थ कर दियो, तो उसकी वज़े से आपकी सारी की सारी reporting है, जो गल्थ हो सकती है, तो दोस्तों I hope कि इस वीडियो से आपको जुरूर कुछ सेखने को मिला है, क्योंकि अब आपको पता चल गया होगा, भी direct, telly software और busy software सेखन आपके सामने आजेंगे, लेकिन सभी की कानी एक जिसी ही होती है, सब अलगलग company है, और company ने अपना-पना एक अलग एप बनाया होता है, तो जैसी बात उसके अंदर काम सभी का एक तरीके से होता है, हमें voucher की entry आँ ही pass करनी होती है, हाँ बस थोड़ा बहुत software का नाम चें आपके से show data दिखाई देता है, और BG software के अंदर ये सारी के सारी जो heading है, वो सारी age आपको tabs के रूप में मिलेगी, और वो tab पर क्लिक रोगे, तो आपको यहां पर सारी report है, जो देखने को मिल जाए, जैसे कि ट्रांजेक्शन पर हम जाएंगे, तो ट्रांजेक्शन पर सार शेयर भी जुरूर कलते मिलते हैं, नेक्स्ट वीडियो में एक और नए इंटरस्टिंग टोपी के साथ,